जंपिंग इवेंट्स के अंतरकत चार खेल होते हैं लॉंग जंप, लंबी कूद, ट्रिपल जंप, तिकली कूद, हाई जंप, उची कूद और पॉल वोल्ड, बास कूद हाई जंप एक फील्ड इवेंट है, जिसमें प्रतिस परदियों को एक निर्धारित उचाई को पार करना होता है, याने की होरिजॉंटल बार को कूद के पार करना होता है, हर निर्धारित उचाई को पार करने के लिए तीन मौके परदान किये जाते हैं, इस तरह से हर खिलाडी का अगली निर्धारित उंचाई के लिए चैन किया जाता है और इस तरह अंतिम निर्धारित उंचाई को पार करने वाले खिलाडी को विजेता घोशित किया जाता है requirements इसमें दो पोल पर एक बार होता है जिससे खिलाडी को जम्प करके पार करना होता है इसमें खिलाडी एक पिट पर लैंड करता है जो फोम का होता है और खिलाडी को चोट से बचाने में सहायक होता है इस खेल में खिलाडी अपने को जमीन से उपर एक उचे लक्ष को बिना हाथ लगाए पार करने की कोशिश करता है लक्ष से जितना उपर जम्प उतना जीतने का मौका हर खिलाडी को हर हाइट को बार करने के तीन चांसेज मिलते हैं हर सही जम्प के बाद खिलाडी टार्गेट को 5 सेंटिमेटर बढ़ा सकता है अगर जम्प करते हुए खिलाडी के शरीर का कोई यंग बार से टच हो जाए परन्तु बार जमीन पर ना गिरे तो ये सही जम्प मानी जाती है और अगर गिर जाए तो गलत जम्प हो जाता है अगर दो से अधिक खिलाडियों बे हाईट को लेकर टाय हो जाता है तो कम फाउल करने वाला खिलाडी जी जाता है